दोस्तों, अपने अभिनय और सादगी से लाखों लोगों के दिल जीतने वाले संजीव कुमार भले ही हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उनसे जुड़े कई किस्से आज भी फेमस है। अपने करियर में कई हिट, सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर फिल्में देने वाले संजीव कुमार को कभी ये नहीं पता था कि उनके अजीज दोस्त डायरेक्टर ramesh sippy उन्हें अपनी ही फिल्म से किसी साइड एक्टर संग उन्हें रिप्लेस कर देंगे, जिससे संजीव कुमार बेहद दुखी भी हुए थे। दोस्तों, यहाँ हम बात कर रहे हैं 1980 में आई निर्देशक ramesh sippy की ब्लॉकबस्टर फिल्म Shaan की। इस फिल्म को ramesh sippy blockbuster film Sholay की तर्ज पर बनाने वाले थे। कहा जाता है कि फिल्म की घोषणा तक यानी शुरुआती दौर में इस फिल्म के lead star cast Dharmendra, Amitabh, Hema और संजीव कुमार थे, जबकि फिल्म में सुनील दत्त, अमिताभ बच्चन, शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा, कुलभूषण खरबंदा, राखी गुलजार, परवीन बॉबी और बिंदिया गोस्वामी को देखा गया। दोस्तों, आपने Shaan फिल्म तो देखी ही होगी, आपको पता ही चल गया होगा कि फिल्म से कौन बाहर हुआ होगा और किसको किसकी जगह मिली होगी। आपको बता दें कि Shaan कई मायनों में डायरेक्टर के लिए खास थी। मल्टी स्टार से भरी इस फिल्म में हर किसी ने शानदार अभिनय कर दर्शकों का दिल जीत लिया था। इस फिल्म में अगर किसी की भूमिका सबसे ज्यादा पॉपुलर हुई थी तो वो किरदार खलनायक Shakal का था। इस फिल्म का खलनायक हीरो पर भारी पड़ गया था। इस भूमिका को अभिनेता कुलभूषण खरबंदा ने निभाया था। खलनायक Shakal बॉलीवुड के सर्वश्रेष्ठ नकारात्मक किरदारों में से एक है। लेकिन दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि इस रोल को पहले संजीव कुमार करने वाले थे। आईएमडीबी की एक रिपोर्ट्स के अनुसार संजीव कुमार फिल्म Shaan को बेहद शिद्दत से करना चाहते थे, क्योंकि ये फिल्म उनके अजीज दोस्त ramesh sippy की फिल्म थी। ऐसे में फिल्म को लेकर संजीव कुमार की दिलचस्पी काफी ज्यादा थी। हालांकि वो इस फिल्म में Sholay के ठाकुर के रोल की तरह इसमें भी दमदार और भारी रोल करना चाहते थे। इसके लिए डायरेक्टर भी राजी थे। ramesh sippy ने सुनील दत्त द्वारा निभाई गई डीएसपी शिव कुमार की भूमिका के लिए संजीव कुमार से संपर्क किया। संजीव कुमार ने इस बारे में सोचा और फिल्म स्वीकार करने के लिए तैयार हो गए। बाद में उन्होंने अपना मन बदल लिया। संजीव कुमार ने इस आधार पर भूमिका को अस्वीकार कर दिया कि उनका किरदार फिल्म के बीच में मर जाता है। संजीव कुमार को ये भूमिका उतनी चुनौतीपूर्ण नहीं लगी। डीएसपी शिव कुमार की भूमिका मना करने के बाद ramesh sippy ने संजीव कुमार को अब्दुल की भूमिका की पेशकश की, जिसे फिल्म में मजहर खान ने निभाया था। लेकिन इस भूमिका को भी संजीव कुमार ने रिजेक्ट कर दिया। वो इसीलिए क्योंकि इस रोल के लिए उन्हें बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ती, जो संजीव कुमार एक हार्ट पेशेंट होने की वजह से नहीं कर सकते थे। आखिरकार संजीव कुमार ने खलनायक Shakal की भूमिका निभाने की बात डायरेक्टर से कही। ramesh sippy भी संजीव कुमार को ये भूमिका देने के लिए सहमत हो गए थे। इसके बाद संजीव कुमार इस किरदार के लिए अपने तरह से प्रैक्टिस करने लगे, डायलॉग से लेकर अन्य चीजों पर फोकस करने लगे थे। इतना ही नहीं, Shakal की भूमिका के लिए उन्होंने अपना सिर भी मुंडवा लिया था। हालांकि अचानक ramesh sippy के मन में Shaan के प्रति संजीव कुमार के लिए मिली-जुली भावनाएं आने लगी। ये बात संजीव कुमार भी फील करने लगे थे कि ramesh sippy की Shaan में उन्हें शामिल करने की उत्सुकता खत्म हो गई है। अपने प्रति डायरेक्टर का बदलता रवैया देख संजीव कुमार निराश हो गए और उन्होंने फैसला किया कि ऐसे निर्देशक के साथ काम करना अच्छा नहीं है जो उन्हें लेने के लिए उत्साहित ही नहीं है। इसके बाद संजीव कुमार खुद अपने दोस्त के पास जाकर आपसी सहमति से डायरेक्टर से नाता तोड़ लिया और फिल्म छोड़ दी।